RTX 4080 Super launch हो चुका है आज और ये एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम को सॉल्व करता है। क्या है वो प्रॉब्लम? वो प्रॉब्लम है price. ये कार्ड भले ही एक लाख रुपए का मिलेगा, लेकिन ये याद रखो आप कि पिछले साल RTX 4080 से कई ज्यादा महंगा लॉन्च हुआ था। ऐसा पीसी हार्डवेयर इंडस्ट्री में कभी-कभी देखने को मिलता है कि परफॉर्मेंस आपको ज्यादा मिल गई नए लॉन्च ग्राफिक कार्ड में और price उसकी कम हो गई। वैसे लोगों का तो ये कहना है कि 2023 के रिलीज के ग्राफिक कार्ड में ही ये प्राइसेस होनी चाहिए, लेकिन मैं कहता हूं देर से आए दुरुस्त आए। मेरे पास जो कार्ड है उसका नाम है इनो थ्री डी की तरफ से आने वाला उनका Nvidia GeForce RTX 4080 Super X3 edition। अगर आप रॉ पावर की बात करो तो RTX 4090 के बाद दूसरे लेवल पे अब ये ग्राफिक कार्ड होगा RTX 4080 Super। पहले हुआ करता था RTX 4080, अब होगा RTX 4080 Super। एक बात बताता हुआ चलूं, RTX 4090 इस समय 2 लाख से ऊपर का ग्राफिक कार्ड है और RTX 4080 Super आपको 1 लाख पे मिलेगा। 4080 Super वो ग्राफिक कार्ड है जो आपको 4K गेमिंग करवाएगा at high refresh rate at max settings. Spec wise अगर आप बात करो तो RTX 4080 के बिल्कुल सिमिलर स्पेक्स हैं इसके। 10,240 कूडा कोर्स देखने को मिलते हैं आपको। 16 जीबी की GDDR6X VRAM मिलती है आपको, जिसकी बैंडविड्थ है 256 बिट। ये एक एंथुसियास्ट क्लास कार्ड है जो कि बहुत ही जो एंथुसियास्ट होते हैं, जो कि बहुत महंगे हार्डवेयर खरीदते हैं उनके लिए है। बहुत महंगे हार्डवेयर तो खरीदते हैं लेकिन इतना महंगा नहीं खरीद सकते कि RTX 4090 खरीद लें, तो उनके लिए है ये RTX 4080 Super। बहुत ही पावर एफिशिएंट कार्ड है। इसकी TDP अगर आप मुझसे पूछोगे तो 320 वॉट की TDP है और पावर सप्लाई अगर आप पूछोगे तो 750 वॉट की पावर सप्लाई इसके लिए best रहेगी। पावर इसको मिलती है एक 16 पिन आपको कनेक्टर देखने को मिलता है, जिसमें आप अपने तीन 8 पिन वाले PCI एक्सप्रेस जो नॉर्मल PSU से तार निकलते हैं उनको कनेक्ट करोगे एडेप्टर में और एडेप्टर को आप ग्राफिक कार्ड में कनेक्ट करोगे। एक फन फैक्ट आपको बताऊं, RTX 3080 2020 में लॉन्च हुआ था 700 डॉलर का, जब वो MRP थी उसकी, और 2022 में RTX 4080 लॉन्च हुआ 500 डॉलर बढ़ा के 1200 डॉलर का, 500 डॉलर की इंक्रीज। तो जो चीखें निकली है ना लोगों की RTX 4080 की price देख के, तो उसका थोड़ा कंट्रोल में किया है एनवीडिया ने, थोड़े पैसे कम कर दिए। एक और बात बताऊं आपको, जैसे 4070 Ti है वो एक मैसिव अपग्रेड लेके आता है अपने साथ, यानी कि चार जीबी की VRAM उसमें एक्स्ट्रा मिलती है आपको उसके 4070 की फैमिली के और भाइयों के मुकाबले में। ऐसा 4080 Super पे आपको देखने को नहीं मिलेगा, इसमें कोई मैसिव हार्डवेयर अपग्रेड नहीं मिलेगा, एक अपग्रेड मिलेगा आपको RTX 40 पे, वो अपग्रेड है price. बाकी काफी सिमिलर है RTX 4080 के। बढ़िया बात यह है कि RTX 4080 Super पे आपको दो 8 जनरेशन के एनकोडर देखने को मिलेंगे। ये बहुत बड़ी बात होती है, अगर कोई क्रिएटिव है आप में से तो उन लोगों को एनकोडर की जरूरत होती है कई क्रिएटिव काम करने के लिए। कई लोग बात भूल जाते हैं कि 80 और 90 सीरीज के ग्राफिक कार्ड्स में आपको दो दो एनकोडर देखने को मिलते हैं। आपको 4070 Ti Super तक पे दो एनकोडर देखने को नहीं मिलते, वो 80 सीरीज में मिलेंगे आपको। ये जो मेरे पास कार्ड है इनो थ्री डी की तरफ से आने वाला RTX 4080 SUPER X3। इसके बारे में थोड़ा सा आपको बता दूं, ये बहुत बड़े कूलर के साथ आता है, बहुत ही बड़ा कूलर है। ट्रिपल फैन डिजाइन आपको देखने को मिलती है। जो तीन फैंस हैं इसमें वो 96 mm के फैंस हैं। लार्ज कॉपर बेस आपको देखने को मिलता है जो कि जीपीयू और वीरैम दोनों को कवर कर लेता है। और बैक प्लेट जो पीछे लगी हुई है वो पीसीबी को तो प्रोटेक्ट करती है, उसमें कटआउट्स हैं, उसमें से हवा भी निकल आती है। एनवीडिया के फीचर्स आपको मिलते ही मिलते हैं। DLSS 3 हो गया, फोर्थ जनरेशन के टेंसर कोर्स जो आपको मिलते हैं वो DLSS 3 और AI वाले कामों में आपको मदद कर देंगे। और एनवीडिया की तरफ से रिफ्लेक्स वगैरह आपको मिल जाता है। रिफ्लेक्स आप जानते ही हो, लो लेटेंसी और best रिस्पॉन्सिवनेस के लिए गेम्स में जो चीज होती है। क्रिएटिव पीपल के लिए एनवीडिया की तरफ से एनवीडिया स्टूडियो आता है, एनवीडिया ब्रॉडकास्ट आता है, एनवीडिया ओमनीवर्स आता है और एनवीडिया कैनवास आता है। गेमिंग परफॉर्मेंस की बात कर लेते हैं। देखो ई स्पोर्ट्स की अगर आप बात करते हो तो मैं आपको जब बता चुका हूं कि 4070 Ti Super जैसा ग्राफिक कार्ड कई स्पोर्ट्स टाइटल में 2K पे कैप टच करवा देता है, 300-300 FPS की टच कैप टच हो जाती है। उसके ऊपर आपको गेम इंजन ही अलाउड नहीं करता कि उसके ऊपर एफपीएस निकाले। तो इस तरह की चीज जब 4070 Ti Super में देखने को मिलती है तो 4080 Super तो दे ही सकता है। यानी कि ये परफेक्टली केपेबल है कार्ड ई स्पोर्ट्स में भी। अगर आप 4K पे हाई रिफ्रेश रेट पे गेमिंग करना चाहते हो, बहुत बहुत एफपीएस मिलेंगे आपको। और heaviest of the heaviest games की अगर आप बात करो, एलन वेक 2 हो गए आपके, लास्ट ऑफ अस हो गए, हॉगवर्ट्स लेगेसी हो गए, जिसको आप 4K पे चलाओगे तो उन्हें भयानक वीरैम चाहिए, वो वीरैम तो आपको इसमें मिलती है सोलह जीबी की। साथ में एक्चुअली में इसमें इतनी पावर है कि ये रे ट्रेसिंग वगैरह और DLSS सब ऑन कर करा के आपको हाई रिफ्रेश रेट की 4K पे मैक्स सेटिंग्स पे इस समय के हैवी से हैवी गेम्स में भी करवा देगा गेमिंग, और भविष्य में आने वाले कई गेम्स में करवा देगा, मना नहीं करेगा। हाई रिफ्रेश रेट पे ही गेमिंग होगी। मैं आपको एक बात बताता हुआ चलूं, जो 80 और 90 सीरीज के कार्ड्स होते हैं, ऑब्वियस ही बात है आपको 4K gaming करवाएंगे करवाएंगे, लेकिन हाई रिफ्रेश रेट की जहां बात आती है, यानी कि आपके पास मॉनिटर भी होना चाहिए 144 हर्ट्ज, 240 हर्ट्ज या 360 हर्ट्ज का, यानी कि बिल्कुल बेमानी है अगर आपके पास 4K 60 हर्ट्ज का मॉनिटर है उसके लिए कार्ड नहीं है, आप इसकी पावर वेस्ट कर रहे हो। तो आप समझ लो इसकी भी कॉस्ट आप ऐड कर लो। ऑब्वियसली बात है जो 80 सीरीज के और 90 सीरीज के ग्राफिक कार्ड्स खरीदते हैं वो ऑब्वियसली उनके पास पैसे होंगे ही। मैं RTX 4080 Super जैसे कार्ड को मैं RTX 4090 के साथ अगर कंपेयर करूं तो जरा बात समझने की कोशिश करना कि 4090 में price तो बढ़ गई 100%, यानी कि price हो गई डबल RTX 4080 Super के मुकाबले में, लेकिन क्या परफॉर्मेंस डबल हुई? क्या परफॉर्मेंस 100% इंक्रीज हुई? नहीं हुई। क्या 50% RTX 4090 में परफॉर्मेंस इंक्रीज हुई? नहीं हुई। क्या 25% हमेशा इंक्रीज रहती है? वो भी नहीं रहती, कई गेमों में रहती है लेकिन हमेशा नहीं रहती है। यानी कि पैसे तो डबल होते हैं RTX 4090 में, लेकिन परफॉर्मेंस डबल नहीं होती। उस हिसाब से अगर आप देखो तो गेमिंग के लिए RTX 4080 Super बहुत बढ़िया ग्राफिक कार्ड है, जिनको चरम सीमा की गेमिंग करनी है, अल्टीमेट गेमिंग करनी है। लेकिन ऑब्वियसली बात है कि सेकंड best गेमिंग करने को मिलेगी। ऑब्वियसली बात है कि best ऑफ द best इसलिए उसके लिए पैसे मायने नहीं रखते हैं, वो RTX 4090 जैसे ग्राफिक कार्ड ही खरीदेंगे, उनके पास सारे बड़े-बड़े हार्डवेयर होंगे। लेकिन जो थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज कर सकता हो, पैसे सीधे आधे हो जाएंगे, 2 लाख से 1 लाख पे आ जाओगे और फिर भी गेमिंग बहुत बढ़िया होगी। तो उस हिसाब से अगर आप देखो तो RTX 4080 Super की price मुझे बहुत अच्छी लग रही है। इसको अगर आप पिछले साल के लॉन्च RTX 4080 के मुकाबले में भी अगर आप देखो तो भी price आपको अच्छी लगेगी, क्योंकि परफॉर्मेंस बढ़ गई है, प्राइसेस कम हो गई हैं 4080 के मुकाबले में। ये जो मैंने आपको ग्राफिक कार्ड दिखाया, इसका लिंक अगर आपको देखना हो तो डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, चैनल पर पहले आप सब्सक्राइब करें। मैं हूं IG, आप देखते हैं indian gamer चैनल। तक वीडियो में तब तक गुड बाय, टाटा।